अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पे वेलकम कहती हूँ। हम जो पोइम आज पढ़ने जा रहे हैं उस पोइम का नाम है The Street of Nightingales, जिसको, जिसको लिखने वाले हैं Daud Kamal. Daud Kamal की ऑलरेडी हम लोग दो पोइम्स डिस्कस कर चुके हैं, रिप्रोडक्शंस, और दूसरी पोइम का नाम है एन ओड टू डेथ। आज इनकी थर्ड पोइम डिस्कस करने वाले हैं। पोइम को डिस्कस करने से पहले हम लोग राइटर को डिस्कस कर लेते हैं। राइटर जो हमारे 1935 में पैदा हुए एबटाबाद में, ये चौधरी मोहम्मद अली के बेटे हैं। चौधरी मोहम्मद अली कौन थे? बेसिकली ये वाइस चांसलर थे यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर के और जिन्नाह कॉलेज फॉर वुमेन के ये फाउंडर थे 1964 में। Daud Kamal ने अपनी अर्ली एजुकेशन जो है वो बर्न हॉल श्रीनगर से, फिर बर्न हॉल एबटाबाद से, फिर इस्लामिया कॉलेज पेशावर, फिर यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज इंग्लैंड से इंग्लैंड से कंप्लीट की थी। जब ये ट्वेंटीज़ के थे तब इन्होंने पोइट्री लिखना शुरू कर दी थी। इनको पाकिस्तान का टी एस इलियट कहा जाता है। इन्होंने बहुत सी पोइट्री को, जो उर्दू पोइट्री थी, Urdu Literature था, उनको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया, जिसमें मिर्ज़ा गालिब की राइटिंग्स आ जाती हैं, फैज़ अहमद फैज़ की राइटिंग आ जाती है। नाइनटीन सेवेंटीज़ में इनको थ्री गोल्ड मेडल्स मिले थे इनकी पोइट्री की बेस पे ट्रिटन कॉलेज यूएसए से। 29 इयर्स तक इन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर में पढ़ाया था और 5 दिसंबर 1987 में इनकी डेथ हो जाती है। इनकी जो राइटिंग है वो इमेजिस्ट मूवमेंट जो यूरोपियन में शुरू हुई थी उनसे बड़ी इंस्पायर्ड थी और इनकी जो इंस्पिरेशंस थी इन्होंने ली वो विलियम बटलर यीट्स से और एजरा पाउंड से ली थी। मोस्टली इनकी राइटिंग है तो जो हमें थीम नज़र आता है वो है unique sense of history, sense of loss and spiritual displacement, graceful images of nature. जैसा कि हम इस, इस जो पोइम पढ़ने जा रहे हैं इस पोइम के अंदर भी हम देखेंगे ये ट्रेडिशन की बात करेंगे, कैसे हम लोग अपने ट्रेडिशन से हट चुके हुए हैं, मॉडर्न लाइफ जो वो मैकेनिकल हो चुकी हुई है। इन थीम्स के अलावा भी हम लोगों ने जो थीम्स इनकी राइटिंग में देखे वो है डिके का, डिक्लाइन का, life and temporality of life का, मटेरियलिज्म का, क्रिएटिविटी का, प्रोडक्शन का, हिस्ट्री का। अब हम बात करते हैं पोएम की, The Street of Nightingales. ये जो पोएम है इसका टाइटल जो है वो सिंबॉलिक है, मेटाफोरिकल टाइटल यूज़ किया राइटर ने। जैसा कि नाइटिंगेल्स आप जानते हैं, आपने ओड टू नाइटिंगेल जॉन कीट्स की पढ़ी थी, ठीक है, वहाँ से ही ये वर्ड नाइटिंगेल्स उठाया गया है, जहाँ पे पता लग रहा है कि इस पोएम के अंदर हमारे पास एक रोमांटिक टच आ रहा है। और रोमांटिक्स जो है वो ट्रेडिशनल वैल्यूज़ जो लॉस हो चुकी हुई थी उनकी तरफ दोबारा वापस लाते थे। यहाँ पे भी यही करेगा, ट्रेडिशनल वैल्यूज़ की जो वर्थ थी उनकी बात करेगा। इसमें एक अर्बन स्ट्रीट दिखाई जाएगी जहाँ पे डिफरेंट करेक्टर्स की बात करेगा और हर करेक्टर जो है अपनी रूटीन में बिजी है, एक मशीन लाइक रूटीन, एक मैकेनिकल रूटीन। तो अब हम अपने पोइम को स्टार्ट करते हैं।
फर्स्ट लाइन देखें, soon it will be evening. Soon means जल्दी हो जाएगी evening. Exhausted clerks and chattering school girls all returning home to this. यहाँ पे दिस आना था, मुझे स्पेलिंग मिस्टेक हो चुकी हुई है, बहुत बड़ी मिस्टेक हो चुकी हुई है। Anyhow, all returning home to this, ठीक कर लीजिएगा आप। The loveliest street I town, the web of dreams. Simple language use की गई है। फर्स्ट स्टैंजा से पता लग रहा है कि बता रहा है कि जल्दी इवनिंग हो जाएगी और जितने एग्जॉस्टेड क्लर्क्स हैं, बात करती हुई जो स्कूल गर्ल्स हैं, वो सब के सब वापस आ रहे हैं। और यहाँ पे भी आई नहीं इन आएगा, ठीक है। ये जो लाइन है the loveliest street in town the web of dreams represent कर रही है जितने भी अर्बन लाइफ के लोग हैं वो फुल ऑफ एम्बिशंस हैं। और यहाँ पे वेब ऑफ ड्रीम्स लिखा गया है ना, मीन्स यही कि उनके बहुत से एम्बिशंस हैं, बहुत से गोल्स हैं और यही गोल्स उनको उनके डिज़ायर अचीव करने के लिए कंपेल कर रहे हैं उनकी लाइफ में। नेक्स्ट है why Street of Nightingales I can not say, one thing is certain there is no escaping its elaborating trap, my life took root here several landslides back. अब यहाँ पे लिखा है ना why Street of Nightingales. जब आप आसमान देखते हैं नाइटिंगेल्स का जो एक ग्रुप है वो इकट्ठा चल रहा है, गुनगुना रहा है, सिंग कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह का स्ट्रीट भी जो है वो नाइटिंगेल्स की तरह की बनी हुई है। किस तरह से कि स्ट्रीट में भी हर तरफ चहचहाहट हो रही है और जो लोग हैं वो इकट्ठे हैं, बिजी हैं, they are doing their work. One thing is certain, एक बात तो पक्की है, देयर इज़ नो एस्केपिंग, यहाँ पे अब निकलने का कोई चांस नहीं है। It's elaborating trap, trap mean जाल, कि यहाँ पे जो जाल बन चुका हो ना इससे निकल नहीं सकता कोई भी। मीन्स जाल कौन सा, मॉडर्न लाइफ का जाल, मॉडर्न टाइम पीरियड का जाल, मैकेनिकल रूटीन का जाल, कि in this modern era, in this modern time period कोई भी इस रूटीन से निकल नहीं सकता, बच नहीं सकता। Because everyone has to achieve their goal, सबको अपने गोल पूरे करने हैं, अपने अचीव करने हैं गोल, और उन गोल के लिए they have to struggle hard, उनको स्ट्रगल करनी पड़ेगी, वो भी बहुत सख्त स्ट्रगल करनी पड़ेगी। And they all are doing this, वो सब कुछ यही कर रहे हैं। My life took root here several landslides back. Several landslides back means past में गया है, ट्रेडिशन में गया है, वैल्यूज़ की बात कर रहा है कि मैंने भी यहाँ पे ज़िंदगी गुजारी है, मेरा भी यहाँ पे वक्त गुजरा है। और एक वक्त ऐसा था जब ये मैकेनिकल रूटीन नहीं थी, सब काम करते थे but they use to spend their time together, ठीक है, वो अपना टाइम भी इकट्ठा गुजारा करते थे। बट अब क्या हो चुका हुआ है, अब इन्वायरमेंट मॉडर्न हो चुका हुआ है। पैसिमिस्टिक टोन दिखाई दे रही है यहाँ पे, सडिस्टिक टोन दिखाई दे रही है यहाँ पे, और लैंग्वेज आप देख लें सिंपल ही यूज़ की गई है। अगर हम इसको क्रिटिकल एनालिसिस करे, करे बगैर देखें ना तो हम लोगों को ईजिली समझ आ रहा है कि यहाँ पे इवनिंग होगी, एक क्लर्क और चैटरिंग गर्ल्स जो है ना वो आ रही हैं वापस अपने घर को, और जो स्ट्रीट है वहाँ पे सबके सब वेब ऑफ ड्रीम्स हैं, और यहाँ पे जो स्ट्रीट है वो नाइटिंगेल्स की तरह की है। I can note से हर एक चीज़ तो सर्टन है कि यहाँ पे कोई भी एस्केप नहीं है क्योंकि यहाँ पे एक ट्रैप बना हुआ है।
और मैंने भी एक टाइम पीरियड यहाँ पे गुजारा है जहाँ पे मैंने देखा था पास्ट थे, ट्रेडिशंस थे, वैल्यूज़ थे, लोग इकट्ठे थे, सो ऑन। कि सिंपल मीनिंग हम लोगों को नज़र समझ लग रही है, सिंपल लैंग्वेज यूज़ की। तो हम कहते हैं यहाँ पे राइटर ने वर्ड्सवर्थियन टेक्निक यूज़ की है। वर्ड्सवर्थियन टेक्निक क्या है? वर्ड्सवर्थ कहता नहीं है रोमांटिक एज के अंदर, रोमांटिक एज का मेन मोटो क्या था? लैंग्वेज जो है वो सिंपल हो, सिंपल डिक्शन हो, सिंपल थीम हो, रीडर इजीली अंडरस्टैंड कर सके, रीडर के साथ लैंग्वेज ऐसे ही यूज़ की जा रही है कि रीडर से बात की जा रही हो, यानी कि पोएम पढ़ने वाले को समझ आ रही हो, उसको कोई इतना सर्च ना करना पड़ रहा हो। तो यही टेक्निक यहाँ पर राइटर ने यूज़ की हुई है। Poet is a man speaking to man, कि पोइट ऐसा आदमी तो जो आदमी से बात कर रहा होता है। यही तो वर्ड्सवर्थ कहता था और यही हमें नज़र आ रहा है। अच्छा, अगली लाइन देखें, अगला स्टेंजा जो है, a wide eyed little boy in yellow socks cracks walnuts while over fat old whore turned midwife rushes by, can no one speak of nightingales. कहता है एक लिटिल बॉय है जिसकी वाइड आईज हैं, क्या है उसने येलो कलर की सोक्स पहनी हुई हैं, वो क्रैक्स कर रहा है वेलनट्स को, वेलनट्स को तोड़ रहा है। While over fat old whore turned midwife rushes by. Whore कहते हैं प्रोस्टिट्यूट को, टर्न मिडवाइफ, मिडवाइफ एक प्रोफेशन होता है, ऐसे प्रोफेशन यानी कि हेल्थ प्रोफेशनल होता है जो कि मदर्स की और न्यूबॉर्न जो चिल्ड्रन होते हैं ना उनकी हेल्प करती है, उनका ख्याल रखती है। मतलब कि अब जो वूर भी थी ना, जो प्रोस्टिट्यूट भी थी, उनका भी प्रोफेशन चेंज हो चुका हुआ, अब वो क्या बन चुकी हुई हैं, अब वो हेल्थ प्रोफेशनल बन चुकी हुई हैं। मीन्स टू से पोइट यहाँ पे ये कहना चाह रहा है कि कोई भी इमोर्टल एक्टिविटी नहीं हो रही अब, अब सारे के सारे जो लोग हैं they are doing struggle hard, they are doing work hard to attain their particular goals, they do not bother to commit immortalities. जैसा कि कमाल ने यहाँ पे लाइन में हाईलाइट किया, over fat old whore turn midwife rushes by, जल्दी जल्दी भाग रही है वो अपनी ड्यूटी को पूरा करने के लिए। Can no one speak of nightingales, मतलब कि कोई भी अब नेचर के बारे में बात नहीं कर रहा, क्या कोई अब नाइटिंगेल्स को डिस्कस नहीं कर रहा, क्या कोई अब रोमांटिसिज्म की बात नहीं कर रहा, प्योरिटी की बात नहीं कर रहा, सबको भाग दौड़ की पड़ी हुई है, हर कोई भागम भाग में ही लगा हुआ है। तो बेसिकली ही इज़ हाईलाइटिंग हेयर, यहाँ पे क्या हाईलाइट कर रहा है यहाँ पे कि जो ट्रेडिशनल वैल्यूज़ थी, जो हमारे जो ट्रेडिशनल लाइफ थी, जो नेचुरल वैल्यूज़ थी, जो नेचर था, उससे लोगों की डेविएशन हो चुकी है, लोग उससे हट चुके हुए हैं। जैसे कि वेरी फर्स्ट लाइन में इसने कहा ना, soon it will be evening, कि यहाँ पे शाम हो जाएगी। ये अपेरेंटली तो शाम की बात कर रहा है, लेकिन सिम्बॉलिकली देखा जाए तो ये सिर्फ और सिर्फ शाम के आने की बात नहीं कर रहा, यहाँ पे फॉल ऑफ वैल्यूज़ की बात कर रहा है, और फॉल ऑफ वैल्यूज़ को ये सिंबलाइज कर रहा है डार्कनेस से, इवनिंग से।
मीन्स यहाँ पे हमारे पास कोनोटेटिव वोकेबलरी आ रही है। पता है ना डिनोटेटिव मीन्स डिक्शनरी मीनिंग्स कि इवनिंग का मतलब शाम होता है डिक्शनरी के अंदर, लेकिन कोनोटेटिव मीनिंग्स क्या होते हैं, कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग जो मीनिंग निकलता है ना वो वाला। तो यहाँ पे कोनोटेटिव मीनिंग्स हमारे पास आ रहे हैं। अच्छा नेक्स्ट स्टैंजा देखिए। Then there's the wayside barber, jokes filthier than he looks, but what an artist, what consummate skill, trimming the shaggy hair of our tight fist grocer. Wayside means जो रोड होता है उसका किनारा, बार्बर बाल काटने वाला, फिल्दियर वेरी अनप्लेजेंट किस्म के, यानी कि बहुत ही गंदे से, डर्टी से। कहता है सड़क के किनारे पे एक बार्बर है जो कि ना जितना वो गंदा खुद दिख रहा है ना उससे ज़्यादा गंदे जोक्स कर रहा है। But what an artist, what consummate skill, कि मतलब क्या आर्टिस्ट है, क्या स्किल वो रखता है अपने पास। Trimming the shaggy hair of over tight fist grocer. Tight fist means कि वो बंदा जो पैसे स्पेंड करना पसंद नहीं करता, मतलब अपने पैसे ना खर्च करे, कंजूस किस्म का बंदा, कि वो उसने उसका क्या स्किल है कि उसने जो ग्रोसर उसके पास आया उसके बाल ही इतने अच्छे से काट दिए हैं, ट्रिम कर दिए हैं। ग्रोसर मतलब वो जो ग्रोसरी का सामान नहीं बेचता बंदा, उसको कहते हैं। तो यहाँ पे इसने दो पर्सनस और हाईलाइट किए हैं, एक तो हो गया बार्बर, दूसरा हो गया ग्रोसर। प्रीवियस हमने देखा मिडवाइफ का इसने करेक्टर मेंशन किया था, एक येलो बॉय का एक बॉय का करेक्टर मेंशन किया था, एग्जॉस्टेड क्लर्क का मेंशन किया था, फिर चैटरिंग स्कूल गर्ल्स। अब तक हमारे पास ये करेक्टर्स आ चुके हुए हैं और इन सब करेक्टर्स के थ्रू जो स्ट्रीट के अंदर डिफरेंट एक्टिविटीज़ हो रही है ना, ये उनको रिप्रेजेंट कर रहा है। और सब जो म-, मतलब मशीन लाइक उनकी रूटीन दिखाई गई हुई है, रोबोट लाइक रूटीन दिखाई गई है, जो कि बिल्कुल ट्रेडिशन से हट चुके हैं, अपनी वैल्यूज से हट चुके हैं, अपने नेचर जो नेचर की एस्थेटिक प्लेजर प्रोवाइड करता है उससे हट चुके हुए हैं। नेक्स्ट स्टैंजा देखिए। Trivial perhaps, but why do such thing always catch me out of balance, pattled laughter the pure rib breaking misery of other people's need. Trivial कहते हैं लिटिल वैल्यू जिसको दी जाए, कोई मतलब है ना बहुत ही कम इंपॉर्टेंस दी जाए। कहते हैं ये जो इतनी लेस इंपॉर्टेंस की चीज़ें होती हैं, लोग ऐसा क्यों करते हैं, ये चीज़ जो है ना मुझे बैलेंस से हिला के रख देती हैं। फिर जो नेक्स्ट स्टैंजा है वो बात कर रहा है barber, grocer, little boy, just these three taking it easy, the rest impatient in their usual hurry, even the sky is heading about out somewhere. कि मतलब सिर्फ और सिर्फ बार्बर था, ग्रोसर था और लिटिल बॉय वो जो कि वॉलनट तोड़ रहा था वो वाला। कहते हैं सिर्फ और सिर्फ यही इस चीज़ को, इस टाइम पीरियड को, मॉडर्न एरा को ईजी ले रहे थे, बाकी सब जितने भी थे वो इम्पेशेंट थे, भाग दौड़ में लगे हुए थे। जैसे कि एग्जॉस्टेड क्लरर, क्लर्क, ठीक है, वो एग्जॉस्टेड जो क्लर्क था क्या है, दिखा रहा है थका हुआ है। फिर वो जो चैटरिंग स्कूल गर्ल्स हैं जो वापस आ रही हैं, ठीक है, वो भी वापस आ रही हैं। अब उसके बाद जो है वहाँ पे दिखाया गया हमारे पास मिडवाइफ रशेस, वो भी तेज़ दौड़ में लगी हुई है, कि सब के सब जो है ना वो इम्पेशेंट हैं, भाग दौड़ में लगे हुए हैं। कहते हैं इवन कि जो आसमान भी है ना वो भी हेडिंग आउट समवेयर जा रहा था, रुका नहीं हुआ था। सिर्फ बार्बर, ग्रोसर और लिटिल बॉय रिलैक्स जो थे ना वो टोन में थे। तो यहाँ पे एक मेट्रो स्ट्रीट का सिनारियो दिखाया गया हुआ है, जहाँ पे बेसिकली क्या है, जहाँ पे लोग जो हैं नथिंग मोर देन मशीन्स, सिर्फ और सिर्फ मशीन जैसे ही हैं। और ये जो लोग थे, अगर हम बार्बर और ग्रोसर और लिटिल बॉय की भी बात करें तो ग्रोसर अपने बाल कटवाने के लिए आया, बार्बर जो है वो फिल, फिल्दी जोक्स कर रहा है, ठीक है। They are not enjoying the nature, nature को एंजॉय नहीं कर रहे, ट्रेडिशनल वैल्यूज़ की बात नहीं कर रहे। तो वही कहता है they all are far away from the traditional values, aestheticism of nature, सब इनसे दूर हो चुके हुए हैं। तो यहाँ पे उसने वेब ऑफ ड्रीम्स की जब बात की, मीन्स गोल्स की बात की, एस्केपिंग की बात की, मतलब कि मॉडर्न लाइफ पीरियड के अंदर जब बंदा ट्रैप हो गया उसकी बात की, नाइटिंगेल्स की बात करें तो उनके सॉन्ग्स की बात करें, उनके सिंगिंग की बात करें, नेचर की बात कर रहा है, उनके चार्म की बात कर रहा है, लेकिन नाइटिंगेल्स को कंपेयर कर रहा है सोसाइटी के साथ कि सोसाइटी जो है नाइटिंगेल की तरह दिख रही है, मतलब सारे, अ, बहुत ज़्यादा रश है, but they all are busy. Nightingale तो सॉन्ग्स में बिजी है ना, लेकिन सबके सब ये वर्ल्डली जो रूटीन है उसके अंदर बिजी है। हमने इस पूरी पोएम की जो टोन देखी सिंपल टोन थी, हमने वर्स देखे फ्री वर्स थे, और लाइक रोमांटिक्स ये भी क्या कर रहा है, ट्रेडिशनल वैल्यूज़ की बात कर रहा है इस पोएम के अंदर। ये भी रोमांटिक्स की तरह यहाँ पे नेचर को अडोर करने की बात कर रहा है, नेचर के लिए टाइम स्पेंड करने की बात कर रहा है। तो यहाँ पे इसने कॉमन ऑब्जेक्ट्स यूज़ किए, उनकी कॉमन ऑब्जेक्ट्स की इमेजेस दिखाई है इसके अंदर। इसने जब ये स्कूल गर्ल्स की बात की जो वापस आ रही हैं, चैटरिंग कर रही हैं, फिर इसने बार्बर की बात की, मतलब जो भी इसने इमेजेस क्रिएट किए हम लोग उससे कनेक्टेड फील कर रहे थे, क्योंकि हम लोगों को लग रहा है जिस तरह कि हम लोग उस पोएम को पूरा पिक्चर देख रहे हैं। Due to his use of simple language. Title को भी हमने देखा कि टाइटल जो है एक तो पैशनेट इंटीमेट फीलिंग्स को सिंबलाइज कर रहा है, इसके अलावा टाइटल जो है वो रोमांटिसिज्म के टच को सिंबलाइज कर रहा है। तो टाइटल इसका मेटाफोरिकल भी है और सिम्बॉलिक भी है। तो इसके अंदर हम लोगों को कीट्स लाइक जो फीचर्स थे वो भी नज़र आ रहे हैं, वर्ड्सवर्थ लाइक फीचर भी थे वो भी नज़र आ रहे हैं। वर्ड्सवर्थ लाइक मीन्स रोमांटिक जो फीचर्स थे कि simple diction, simple form, simple style, coherence हो पोएम के अंदर, love for values, love for traditional values, love for nature, ये सब कुछ नज़र आ रहा है इसके अंदर। स्पॉन्टेनिटी नज़र आ रही है हम लोग को इसके अंदर, फ्लो, फ्लो ऑफ इमोशन दिखाई दिया, इंडिविजुअलिज्म, इंडिविजुअलिज्म दिखाई दिया कि यहाँ पे इसने किंग और क्वीन की बात नहीं की, इंडिविजुअल्स की बात की है। फ्रीडम फ्रॉम रूल्स की बात कर रहा है कि मॉडर्न टाइम में हम लोगों को चाहिए कि हम लोग क्लासिकल रूल्स की जो है ना वो सेट पैटर्न उनको फॉलो ना करें, जैसा कि हम देखते हैं रोमांटिक्स ने भी जो रूल्स थे उनको तोड़ दिया था। बिल्कुल ऐसे ही है ना कि मतलब क्लासिक कहते थे कि वहाँ पे एलेबोरेटिव लैंग्वेज यूज़ की जाए, एलेबोरेटिव स्टाइल यूज़ किया जाए, ठीक है, फ्री, और जो है ना जो ये थे रोमांटिक्स वो कहते थे नहीं फ्री वर्ड्स हो, एलेबोरेटिंग स्टाइल ना हो। बिल्कुल यहाँ पे इसने एलेबोरेटिंग स्टाइल नहीं यूज़ किया है, फ्री वर्ड्स यूज़ किया है। तो इन शॉर्ट इस पोएम की बेस पे हम लोग Daud Kamal को एज अ रोमांटिक पोइट भी कह सकते हैं, जिसमें इसने इंपॉर्टेंट थीम तो दिखाया, नेचर के दिखाए, रस्टिक लाइफ के दिखाए, इंडिविजुअल के दिखाए, सुपर नेचुरल और इमेजिनेशन का भी दिखाया। सुपर नेचुरल किस तरह से, जब स्काई की बात करें, sky is heading out somewhere, sky जो है वो भी इसने एक यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन के तौर पे प्रेजेंट कर दिया। तो इन शॉर्ट इस पोएम के अंदर उसने हाईलाइट किया वो नेचर की इंपॉर्टेंस को और ट्रेडिशनल वैल्यूज़ को हाईलाइट किया। तो I hope कि आपको ये पोएम अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी, कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रही होगी।
वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और दुआ में मुझे ख़ास याद रखिएगा। फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, अगली वीडियो में, अगले लेक्चर साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।